तो फाइनली ढूंढ लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा हरियाणा बोर्ड क्लास टेन। आप टेंथ क्लास में हो ना हरियाणा बोर्ड की, ठीक है, कहीं को दूसरे तो नहीं देख रहे, फिर बोलोगे सर हमारे पेपर में कुछ और ही आ रहा है। देखो, हरियाणा बोर्ड के स्टूडेंट के लिए ये वीडियो है, आपका पेपर कैसा आएगा उसके रिगार्डिंग ये वीडियो है, और क्या चीज़ें हैं जो तुम्हें गलतियाँ नहीं करनी है, कौन से टॉपिक है जो तुमको याद करने हैं, कौन से याद नहीं करने हैं, क्या की पॉइंट्स है पेपर के, जिनको पास होना उनके लिए भी ये वीडियो, उनके लिए तो बहुत मतलब गोल्ड लेवल वीडियो होने वाली है ये, और जिनको बढ़िया नंबर चाहिए उनकी भी बहुत हेल्प करेगी ये वीडियो। वो गलतियां जो आप अवॉइड कर सकते हो, वो टॉपिक्स जो आप छोड़ सकते हो एग्जाम में याद नहीं करने, बहुत मजा आने वाला है इस वीडियो में। समझते हैं, सॉल्यूशन नहीं दे रहा हूँ, कुछ स्टूडेंट बोलेंगे सर सॉल्यूशन दे दो इस पेपर का। पेपर का सॉल्यूशन होने से कुछ नहीं होना भाई, ठीक है, तो वो ज़रूरी नहीं है कि पेपर का सॉल्यूशन हमको करना आता हो। मेन ये है कि आपके क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने आते हैं, क्या चीज़ें आएंगी क्या नहीं आएंगी वो आपको पता होगा, तो आप ज़्यादा अच्छी प्रिपरेशन अपनी कर पाओगे, ठीक है ना। तो इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपके काम आए, और बहुत सारे स्टूडेंट फिर कंफ्यूज रहते हैं उस चीज़ के मामले में, इसीलिए मैं बना रहा हूँ। अब सबसे जो मेन चीज़ है ना हमारी इस पेपर के अंदर, प्रैक्टिस पेपर दे रखे हैं, बोर्ड की साइड से आ रखा है पेपर, ठीक है, सैंपल पेपर है ये। तो चाहो तो आप इसको pdf जो है डाउनलोड कर सकते हो वेबसाइट से, C C L chapter dot com से, ठीक है, वहाँ पे सारे सैंपल पेपर अवेलेबल है क्लास टेन ट्वेल्व के, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। और साथ में इस वेबसाइट के ऊपर सारे important question class ten English Haryana board के लिखे हुए हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के मेन्यू में। बहुत आसान है वेबसाइट पे विजिट करना और देखना, सारी चीज़ें बहुत ईजी पड़ेगा तुमको, ऐसे भटकने वाला या स्कैम वाला काम नहीं है, ठीक है। सारे मेन मेन चीज़ें वहाँ पे अपलोड कर रखी है आपके लिए। अब देखो यहाँ पे जो है ना पच्चीस नंबर के तो सिर्फ पैसेज आएंगे, समझ रहे हो। पैसेज होते हैं वो चीज़ें जिनमें पच्चीस में से आपके लगभग लगभग पच्चीस नंबर आ सकते हैं, लगभग लगभग कह रहा हूँ क्योंकि आसान ही आते हैं। एक आध बार डिफिकल्ट पैसेज आता है तो हमारे जो नंबर है एक से दो नंबर कट के भी तेईस नंबर तो बन ही बन जाते हैं, ठीक है ना। और अगर तुमको पैसेज करने ही नहीं आते तब भी तुम बीस नंबर ले आओगे, इतना मेरे को पता है, मेरे को भरोसा है तुम्हारे ऊपर कि हाँ इतना तो तुम कर लोगे। अब ये बोल देना कि भाई अगर तुमको अनसीन पैसेज नहीं आते ना, तुम कमेंट में बता दोगे सर हमको अनसीन पैसेज नहीं आते, साफ सीधा बता दो, मैं अनसीन पैसेज सोल्व करना सिखा दूंगा आपको, कैसे सोल्व करना है, कैसे आंसर मिलेगा, क्या लिखना है, सारी चीज़ें समझा दूंगा, ठीक है। कोशिश करूंगा वीडियो बना दूं आपके कमेंट आने से पहले ही, अगर टाइम मिल पाया तो। अब देखो यहाँ पे जो है ना बी पच्चीस नंबर का हमारा पैसेज आएगा, वो कैसे आएंगे, दो पैसेज आएंगे अनसीन पैसेज जिनका हमें कुछ भी नहीं पता है, ठीक है, अनसीन पैसेज। उसके बाद में जो है दो पैसेज आएंगे बुक से, आपकी जो मेन बुक है ना इंग्लिश की, उस बुक से दो पैसेज आएंगे स्टोरी सेक्शन से, स्टोरी सेक्शन से जो है दो पैसेज आएंगे, एक पैसेज आएगा पोइट्री वाला, ठीक है। अब ये सारे पाँच पाँच नंबर के आएंगे, तो देख लो तीन पैसेज आ रहे, मतलब दो और दो चार और एक पाँच, पाँच पैसेज है और पाँच नंबर का एक पैसेज, तो पच्चीस नंबर के सिर्फ पैसेज आएंगे। अगर जिनको पास होना है ना, पैसेज करके जाना, लेटर कर लेना, एक रिपोर्ट कर लेना, कुछ मेन मेन चीज़ें हैं। भले ही तुमने इंग्लिश का मतलब जो किताबें हैं वो तुमने पढ़ी भी नहीं है, कुछ भी नहीं आता तुमको, तब भी तुम पास हो सकते हो पेपर में। ये चीज़ बहुत सारे स्टूडेंट को नहीं पता होती और वो इंग्लिश में माथाफोड़ी करते रहते हैं।
तो वो गलतियां नहीं करनी आपको अगर पास होना है तो, और अगर ज़्यादा बढ़िया नंबर चाहिए तो इंग्लिश करनी पड़ेगी फिर, ठीक है। अब देखो पैसेज, ये कुछ पैसेज आएंगे आपको, तीन पैसेज दिए जाएंगे, उनमें से दो करने हैं। अब ये मत सोचना कि बहुत आसान और प्यारे से पैसेजेस आएंगे और भाई मज़ा आ जाएगा, ऐसा नहीं होने वाला। पैसेज को आपको समझना पड़ेगा और क्वेश्चन काफ़ी ट्विक करके आएंगे, ऑप्शन नहीं आएंगे। जो है क्वेश्चन नीचे दिखाता हूँ मैं आपको, क्वेश्चंस में ऑप्शंस नहीं आएंगे, कहीं आप सोचो ऑप्शन आएंगे और मजा सा आ जाएगा, ऐसा नहीं होने वाला। सिर्फ क्वेश्चन आएंगे, आंसर आपको बना के लिखना है इसका, तो बनाने आने चाहिए, अगर नहीं आते तो कमेंट कर दो, ठीक है। अब ताकि मैं आपके लिए वीडियो बना पाऊँ, मैं समझ जाऊँ कि हाँ आपको नहीं पता तो मैं बता दूँगा उसके बारे में कैसे सोल्व करना है, क्या करना है। अब ये जो पैसेज है, अब ये जो पैसेजेस है ना, एक और चीज़ ध्यान रखनी है वेबसाइट के ऊपर C C L chapter dot com, ध्यान रखना। कुछ स्टूडेंट जो है ना चैप्टर डॉट कॉम खोल लेते हैं भाई, वो गड़बड़ मत करा करो, पूरा नाम लिखो CCL Chapter, ये लिख लिया करो, ठीक है। अब इसको गूगल पे खोलो और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सेक्शन में जाओ, क्लास टेन चूज करो अपनी, और वहाँ पे आपको अनसीन पैसेजेस लिखे हुए मिल जाएंगे जो प्रीवियस ईयर में है। अब मैं आपको उन ये बोल रहा हूँ कि भाई उनको जाके प्रैक्टिस कर लो। अब प्रैक्टिस करने का फ़ायदा मैं बताता हूँ, मैंने बहुत सारे प्रीवियस ईयर पेपर उठा के देखे और उनमें पैसेजेस रिपीट हो रहे हैं, अनसीन वाले भी। मतलब कहने को तो अनसीन है, क्योंकि अनसीन का मतलब क्या होता है, जो हमने नहीं देखे वही तो अनसीन होते हैं। लेकिन यहाँ पे जब इन पैसेजेस को आप सोल्व कर लोगे तो मेजोरिटी चांस है तीन में से कम से कम एक पैसेज आपका सीन बन जाएगा, यानी आपने देख देख रखा होगा। अगर आपने पहले सोल्व कर रखा होगा तो ढूंढना भी क्या ही है उसमें, आपको आंसर पता है और फटाक से चिपका दोगे आप आंसर्स। तो ये चीज़ है। एम्स वाला पैसेज, ये, ये वाला जो पैसेज है ना, ये कई बार आ चुका है एग्जाम्स में। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला जो सेक्शन है हमारा वो है राइटिंग स्किल का, ठीक है। राइटिंग स्किल में आपको लेटर लिखना आना चाहिए। लेटर लिखना बहुत आसान है, मैंने वीडियो बना दी है उसके रिगार्डिंग, लेटर कैसे लिखना है, क्या क्या गलतियां हैं जो तुम कर सकते हो। अब ये कुछ स्टूडेंट बोलते हैं कि सर हमको ये बता दो मेन मेन लेटर कौन से, क्या कौन सा लेटर याद करें। ऐसा नहीं होता कि आपको मैंने बोल दिया मैं आपको सौ लेटर दे दूंगा, याद कर लोगे उनको, नहीं होने वाले ना। एक मेन चीज़ होती है लेटर के अंदर, वो है ये कि आपको लेटर बनाना आना चाहिए। बनाने के लिए क्या है, ऊपर के एड्रेस पता होने चाहिए कैसे लिखते हैं, डियर सर मैडम लिखना आना चाहिए, बीच का पहरा लिखना आना चाहिए, वो बनाना होता है, हर बार बनाना होता है, वो आप चाहे किसी की भी वीडियो देख लेना, वो बनाना ही पड़ेगा। उसके बाद में लास्ट में लिखना आता है। अब मेन बात ये नहीं है कि तुमको सारा कुछ बनाना है भाई, दो नंबर का तो ये आता है, एक नंबर का ये आता है, पांच में से अगर तुमने ये वाला गलत सलत भी लिख दिया ना तब भी तुम्हारे तीन नंबर आ जाएंगे। ये समझ रहे हो ये चीज़, ये चीज़ बहुत सारे स्टूडेंट को पता नहीं होती और उस चक्कर में लेटर छोड़ के आ जाते हैं कि सर हमसे तो बना नहीं, बीच वाला तुमने पूरा लिखा ही नहीं। फिर ये गलतियां बहुत सारे स्टूडेंट कर देते हैं, छोड़ के आ जाते हैं अगर नहीं आता तो उनको लिखना। ये तो लिख दोगे, ये वाला आसान है, ये वाला आसान है। अब मैं सिखा दूंगा, लेटर वाली वीडियो देख लेना, उसमें सारी चीज़ें मैंने क्लियर करी है लेटर के रिगार्डिंग, ठीक है। और ये भी बता रखा है ये वाला भी कैसे बना के लिखना है, चाहे आपको कोई सा भी लेटर दे दे, कुछ भी दे दे, आप बना के लिख दोगे। और लेटर में पांच में से कम से कम चार नंबर तुम ले आओगे, और अगर तुम्हें इंग्लिश आती है तो तुम पाँच में से पाँच नंबर ला सकते हो। मैं लेटर की वीडियो देख लेना, बहुत काम आएगी। अब उसके बाद अगला जो क्वेश्चन आएगा वो है उनमें से भी हमको एक करना है, पाँच नंबर का आएगा। या तो आप पैराग्राफ लिख दो, पैराग्राफ होते हैं ना, पता है तुमको पैराग्राफ क्या होता है? एक कहानी होती है, जैसे हमने हिंदी में करते हैं ना, दिवाली पर निबंध लिखो, अ, सब, सब ये क्या होता है, टेलीफोन एक प्रदूषण, वायु प्रदूषण, पता नहीं क्या क्या अजीबो गरीब से टॉपिक दे के हमको जो बोलते हैं पैसेज लिख दो भाई। पैसेज लिखने में सबसे ज़्यादा गलती होती है और सबसे ज़्यादा नंबर कटते हैं पैसेज में। और वो क्यों कटते हैं? क्योंकि हमको पैसेज लिखना नहीं आता, हम रट के गए हैं भाई, और रट के जब जाएंगे तो याद होना पक्का नहीं है। मतलब मैं आपको बोल दूं दस पैसेज कर लो, ठीक है, उन दस पैसेज में से एक पैसेज गारंटीड आ जाएगा। मैं बोल सकता हूं भाई कि गारंटीड एक पैसेज मिलेगा तुमको, लेकिन दिक्कत यह है कि वो पैसेज अगर नहीं आया तो आपकी बैंड बज गई और आपको करना भी नहीं आएगा कुछ, अगर अजीबो गरीब टॉपिक इन्होंने दे दिया। सबसे बड़ी दिक्कत यह है हमारी, इसीलिए पैसेज आपको याद ही नहीं करने, छोड़ दो भाई पैसेज को छोड़ दो। अब बोलो फिर नंबर कट जाएगा भाई, पांच नंबर क्या फुद्दू बना रहे हो हमको। रिपोर्ट समझो, रिपोर्ट में नंबर आएंगे पांच में से, अगर तुमको रिपोर्ट लिखनी भी नहीं आ रही ना तब भी तुम्हारे दो से तीन नंबर आ जाएंगे, ठीक है। और अगर लिखनी आती है, आसान है, मैं सिखा दूंगा, वीडियो बनाऊंगा रिपोर्ट के ऊपर भी, तो दो या तीन नंबर नहीं पूरे पांच नंबर लेके आओगे आप। और बहुत आसान है रिपोर्ट लिखनी। जितना पैराग्राफ लिखना हार्ड होता है, बहुत हार्ड होता है पैराग्राफ लिखना, अगर तुमने लिखा है याद करा कभी तो पता होगा तुमको, उसके कंपेरेटिवली रिपोर्ट आसान है। क्योंकि देखो इन्होंने पैराग्राफ बोला ना लिखो तो कुछ भी लिखना है, ये रिपोर्ट तो देखो तुम चालीस वर्ड में लिखनी है, चालीस वर्ड होते कितने हैं, वर्ड गिनाता हूँ तुमको, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस वर्ड तो यहीं हो गए एक ही लाइन में। चालीस वर्ड क्या होते हैं, चार लाइनें नहीं लिखी जाएगी तुमसे, बताओ यार कितनी आसानी से तुम बना सकते हो रिपोर्ट, बहुत आसान है, कुछ भी रिपोर्ट आ जाए। ये, ये बात नहीं होती कि भाई तुमने बोला एनएसएस कैंप आएगी रिपोर्ट उसकी आएगी, ब्लड डोनेशन की रिपोर्ट आएगी, ये आएगी वो आएगी, वो नहीं होता रिपोर्ट्स के मामले में। कुछ भी टॉपिक उठा के दे देंगे वो मुंह उठा के आपको, लेकिन आपको अगर बनानी आती है कुछ भी बना दोगे आप, ठीक है, आपके नंबर नहीं कटेंगे उस चीज़ में, वो मैं दावा कर सकता हूँ। <clears throat> उसके बाद तीसरा टॉपिक आता है ग्रामर का। ग्रामर सबसे वाहियात चीज है क्योंकि हमको गलत मतलब आती नहीं है, आधी से ज्यादा ग्रामर हमको नहीं आती। अब देखो टेंस सबसे आसान है, वर्ब भरना। अगर वर्ब भरने के नहीं पता, मैंने टेंस की वीडियो बना रखी है, वो वाली वीडियो देख लेना, लगभग चालीस मिनट की वीडियो है। और ऐसा नहीं है कि वो वीडियो अभी काम आएगी, आप इलेवंथ में जाओ वर्ब भरनी, ट्वेल्थ में जाओ वर्ब भरनी, हर बार वर्ब भरनी है। एक बार वीडियो देखो, आपके टेंस कभी जिंदगी में नहीं भूलने वाले। इतनी आसान तरीके से मैंने आपको टेंस करवा रखे है उसमें, वो मैंने इसीलिए कराए क्योंकि सभी क्लासेज में काम आने थे वो, और इसीलिए मैंने वो टॉपिक करा दिया और सभी क्लासेज में वर्ब आ रही हैं, ठीक है। अपकमिंग क्लासेज में भी आएंगे तो टेंस का टॉपिक सीख लेना अच्छे से वो वाला। उसके बाद डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच, सबसे मतलब कह सकते हो आप में से मैं कह सकता हूँ दावा ठोक के कि 99% जो स्टूडेंट हैं उन, उनको आते ही नहीं है ये। आते हैं आपको? नहीं आते हो। बहुत मतलब अल्टीमेट अखंड लेवल के गलती है इसमें होती है, जो कि तुम कितना भी अपने लेवल पे तुम सही कर लो फिर भी गलत मिलेगा तुम्हारा, मतलब 99% चांस है गलत ही होगा।
अगर तुम्हें एक एक रूल नहीं पता, इसको सैड को सब्जेक्ट के हिसाब से बदलो, इसको ऑब्जेक्ट, इसका सब्जेक्ट, इसका वर्ब, इसकी ये, इसकी वो, पता नहीं कितने रूल लग जाते हैं भाई। और उसके बाद this that today that what ये भी लगा दो। सारा कचरा लगाने के बाद अगर तुम्हें आता है, मान लो एक तरीके से तुम प्रोफेसर बन गए इनडायरेक्ट स्पीच में, तभी तुम कर पाओगे, नहीं तो नहीं होने वाले ये। ये मान लो तुम ये बात की नहीं होने वाले। हाँ, एक आसान तरीका है नरेशन करने का, जो कि है सेज आ जाए तो। अगर सेज आ जाए या फ्यूचर टेंस दे दे तो आसान है, लेकिन वो देते नहीं है। देखो सैड टू दे रखा है ना, सब में सैड टू दे रखा है, क्योंकि इनको पता है तुम गल, तुमसे गलत करवाना है, इनको पक्कम पक्का गलत करवाना है, ठीक है। तो ये चीज़ अगर तुमको नरेशन सीखने कमेंट में बता देना, मैं कोशिश करूंगा वीडियो आपके लिए बना दूं अगर चाहिए होंगे तो, ठीक है। आर्टिकल फ्री के नंबर है, फ्री के नंबर है, ठीक है। एक चीज़ और है जो आपको ध्यान देनी है, मतलब ये ग्रामर करते टाइम पे देखो, choose two from each part, हमेशा हर एक पार्ट में से दो करना है। अब ये चीज़ गलतियां कहाँ करते हैं स्टूडेंट, मैं बताता हूँ। ये तीन है ना, वो तीन इसके तीन कर देंगे, इसके मतलब जैसे आर्टिकल आते हैं तीनों के तीनों कर देंगे। इसमें से जो है कि सर ठीक है चलो इसमें से एक आता है एक कर लेता हूँ, इसके तीन करने का कोई फायदा नहीं है, सिर्फ दो करो, हर एक पोर्शन से दो करो, जो आपको पक्का पक्का पता है कि ये सही है मेरा, ठीक है। जो सा डिफिकल्ट लग रहा है छोड़ दो। Ink is a useful article, कितना आसान है, ए एन डी होता है, आर्टिकल की वीडियो बना दूंगा, बहुत आसान है। Taj Mahal is the, the Taj Mahal is the most beautiful building, rose smells sweet, the rose आ रोज आएगा शायद से प्रोबेबली, तो the row the rose भी आ सकता है प्रोबेबली, चलो मैं चेक करके बता दूंगा वो तो सारी चीज़ें। कुछ एक जैसे एक आदमी होता है डाउट क्रिएट हो जाता है, बट जो आसान आएंगे आर्टिकल आसान आते हैं, मैं एग्जाम्पल्स दे दूंगा इन सभी के सॉल्यूशन वगैरह करा के, प्रैक्टिकल करा के सारी चीज़ें दिखा दूंगा आपको, ठीक है। उसके बाद लास्ट चीज़ है हमारी ये मोडाल, लास्ट नहीं मतलब आगे और भी है, तो मोडाल्स करना आसान है, मतलब आपके 50% चांस है कि आप मोडाल्स कर लोगे, आप में से 50% स्टूडेंट मोडाल्स कर सकते हैं, आसान आते हैं, ठीक है। मतलब can, could, will, would, shall, should, ये आपको आने चाहिए, मे और माइट का, ठीक है। मेन आपको ध्यान किसके पे रखना है, अगर रूल्स भी याद कर रहे हो ना, कैन कुड के सेम से ही रूल होते हैं, कुड, कैन या कुड, ठीक है। उसके बाद वुड और शुड, ठीक है, ये तीन तो जरूर पढ़ लेना, इनमें से ज़्यादा आते हैं, और मे वाला भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है। ऑलमोस्ट कंफ्यूजिंग रूल्स है थोड़े से, वो मैं मानता हूँ ये बात, लेकिन आपको करने आने चाहिए, करने नहीं आते तो फिर मतलब अंदाजा होता है, आपने अगर तुक्का मारना है ना, तुक्का मार सकते हो, इसमें से गारंटी। एक तो ऑप्शन में देंगे, इनमें से कोई चूज करो। I have no pets, they can be very troublesome, तो they must be troublesome, they will be troublesome. आसान है भरना, थोड़ा सा आइडिया लगाओ, अंदाजा लगाओ, तुम सेंटेंस पढ़ो और फीलिंग जहाँ पे अच्छी लग रही है ना तुमको, तुम्हारा दिल कहेगा कि भैया ये बढ़िया सा लग रहा है पढ़ने में, वही लगा दो बस। मेजोरिटी ऑफ द टाइम सही होता है वो, ठीक है, मेजोरिटी ऑफ द टाइम. तो बाकी एक आध बार तो गड़बड़ हो ही जाती है, जो ज़्यादा आसान लगे तुमको वो कर लेना, ठीक है। उसके बाद आती है verb in the bracket into gerund, आपको इन्फिनेटिव करनी है, इसके रूल्स आपको पता होने चाहिए तभी कर पाओगे, नहीं आते तो छोड़ दो भाई, ठीक है। अगर आते हैं तुक्का मारना हो तो मार लेना। पंक्चुएट द फॉलोइंग, ये आसान टॉपिक है, दो चार कोमे फुल स्टॉप लगाने हैं, और पहला वर्ड जैसे ही He said Madhu said Madhu looks weak is she ill, weak is she ill. तो देखो यहाँ पे क्या है, Madhu looks weak is she ill, comma लगाओ, is she ill question mark लगाओ। ये सैड वाले तो आपको पता है नरेशन वाला बनाना आपको एक तरीके से, तो ऐसे करके बना सकते हो, ठीक है। आसान है ये, पंक्चुएशन आप कर लोगे, मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट इसको सही कर लेंगे। डी आर वी जैसे आता है तो डी आर वी ऐसे करके लिख दो, सॉरी डॉक्टर है डॉक्टर वी एल शर्मा है तो सॉरी डी डॉक्टर ऐसे, डॉक्टर वी एल ऐसे शर्मा, तो ऐसे करके ये तो छोटी छोटी चीज़ें हैं जो ध्यान रखनी होती है। माई आंट का एम बड़ा कर दो, ठीक है, तो माई आंट डॉक्टर ये Sharma lives in the Srinagar और फुल स्टॉप लगाओ, काम खत्म करो, ठीक है। आसान है ये, ज़्यादा मुश्किल नहीं आते पंक्चुएट वगैरह करना, इसमें भी आपके नंबर आ जाएंगे। नंबर कहाँ कटेंगे ग्रामर में, एक तो जिरंड में कटेंगे, रूल्स आपको नहीं पता है तो, और एक आपके कटेंगे डायरेक्ट इनडायरेक्ट में। चार नंबर की बलि मान लो कि चली गई है, वो वो नहीं आने वाले। अगर तुमको रूल्स नहीं आते अभी के टाइम पे, रूल्स नहीं आते समझने की कोशिश करना भी मत, क्योंकि भाई दिमाग खराब हो जाएगा तुम्हारा और नंबर बाकी नंबर कटवा लोगे उसके चक्कर में तुम। आगे बढ़ते हैं फर्स्ट फ्लाइट में, ठीक है। फर्स्ट फ्लाइट में हमारे पास तीन पैसेज आएंगे, देखो तीन passage, do any two passage, दो करने हैं, तीन हमको दिए जाएंगे, तो बहुत आसान है। इसमें एक चीज़ जो सभी स्टूडेंट को करनी है, आपकी जो फर्स्ट फ्लाइट की किताब है ना, इस पूरी किताब के, पूरी किताब का मतलब है पोएम्स भी है, चैप्टर्स भी है, सभी चैप्टर्स के नाम, चैप्टर्स के नाम, ठीक है। एक साल हो गया भाई पढ़ते हुए, तुमको याद हो गए होंगे कुछ कुछ नाम तो, चैप्टर्स के नाम, उनके राइटरों के नाम, ठीक है, पोएम्स में भी सेम चीज़, पोएम का नाम और राइटर का नाम, ऑथर का नाम कह लो, तो वो चीज़ें आपको रट जानी चाहिए। अब उसके साथ में एक और चीज़ है जो आपको पता होनी चाहिए, वो है किसी चैप्टर में से कौन सा कैरेक्टर आता है। मतलब कि जैसे कि पहला चैप्टर आपका, तो पहला मेरे को ध्यान नहीं, हाँ लेंचो वाला, पहला लेंचो वाला, तो आपको मेन पता होना चाहिए लेंचो की क्या क्या बकवास है, बकवास नहीं पता होनी चाहिए, मेन आपको ये पता होना चाहिए पहले चैप्टर का नाम क्या है और अ लेटर टू गॉड वाला, और उसके बाद उसका जो है मेन कैरेक्टर कौन है, लेंचो, ठीक है। अगर पहरे में कहीं लेंचो दिख गया तुम आराम से टिक्का मारोगे, और ये क्वेश्चन आएंगे लगभग लगभग एस्टिमेट मैं कह सकता हूँ, देखो पक्का नहीं है वो राउंड ऑफ है, ठीक है, पक्का नहीं है राउंड ऑफ है। तीन नंबर का तो पक्का आएगा मिनिमम है, और मैक्सिमम वो जा सकता है छः नंबर तक में, ठीक है, ये समझो तुम। अभी नाइन्थ क्लास को मैंने बोला था कि भाई आएंगे तुम्हारे पैसेजेस, और उन्होंने करे थे, उनके में मतलब छः नंबर के आ रखे, तो चांसेज हैं आपके भी दे दे वो अब की बार, ठीक है। तो तीन से छः नंबर सिर्फ राइटर और लेसन का नाम याद करने के है। इतना आसान कहीं मिलता है तुमको? नहीं मिलता ना। और हाँ, अगर आपको पैसेजेस की प्रैक्टिस करनी है तो ये भी वेबसाइट पे अपलोड कर रखे हैं चैप्टर वाइज, तो आप याद कर सकते हो, प्रैक्टिस करके देख सकते हो। पुराने जो पैसेजेस हैं उनमें से बहुत बार रिपीट हो जाते हैं सेम पैसेजेस, ठीक है। अब इनके अंदर देखो, इनके अंदर एक क्वेश्चन है जो हार्ड मिलेगा तुमको, राइटर का नाम कर दोगे, लाइंस का नाम, चैप्टर का नाम, जो भी है तुम कर सकते हो। उसके बाद में ये दो क्वेश्चन कर लोगे। लास्ट वाला क्वेश्चन देखो, find a word from the passage, जिसका मतलब होता है पीसीज, तो सेम होता है इस पैसेज में से आपको ढूंढना है। अब उसका मतलब ढूंढना आपके लिए, उसको पहले तो पीसीज का मतलब पता होना चाहिए, उसके बाद इसमें से मतलब ढूंढ पाओगे, और वो जो है काफ़ी मुश्किल होता है, मतलब मेजोरिटी ऑफ द टाइम वो गलत हो ही जाता है हमसे, क्योंकि हमें इंग्लिश इतनी नहीं आती, ठीक है ना।
तो ये जो है अगर चाहो तो गाइड वगैरह से देख के कुछ एक जो पैसेज मैंने प्रोवाइड करा रखे हैं उनके आंसर्स वगैरह देख के, पीसीज वगैरह हो गए या बाकी उनमें भी जो भी है, तो उन पैसेज के आप गाइड से कर सकते हो देख के कि क्या क्या है इनकी अल्टरनेट वर्ड वगैरह, सिमिलर वर्ड वगैरह, तो वो चीज़ें हेल्प कर सकती है अगर वो सेम पैसेज आपके एग्जाम में आ जाता है और ऐसा क्वेश्चन देंगे, वो देंगे गारंटीड, ये टेंशन मत लेना। तो 25 नंबर में से आपके अनसीन पैसेज में तो सारे क्वेश्चन ईजी आएंगे, इस वाले पोर्शन में एक क्वेश्चन हार्ड रहेगा आपका, ठीक है। सेम रहेगा अगले पैसेज में, देखो बिगिनिंग और कहाँ से ये लाइनें ली गई, 2 नंबर का भाई ये चैप्टर का पता होना चाहिए, चैप्टर की लाइंस पता होनी चाहिए। देखो तुम अगर पहचानना है, देखो अब तुम कैसे पहचानोगे, midway between Mysore and coastal town Mangalore site pieces must drift kingdom of God land of hills, तो कुर्ग वाला चैप्टर है, देखो दिख रहा है तुमको यहाँ पे लिख रखा है बाकायदा, कुर्ग वाला चैप्टर है। तो ये देखो कर्नाटका वगैरह, एक ना एक वर्ड ऐसा मिलेगा तुम्हें पैसेज में जो वो चीख चीख के बोलेगा मैं इस चैप्टर से हूँ। अब तुम्हें कुर्ग का पता है, हाँ कुर्ग है, उसके बाद में तुम्हें राइटर का पता होना चाहिए, राइटर कौन है इसका, कुर्ग वाले का। दो चीजें जरूर याद करनी है तुमको, ठीक है, समझ गए। सिमिलर विद द अगले पैसेज, दो क्वेश्चन दो नंबर यहाँ पे बनेंगे और एक वर्ड आएगा वेल्ला सा जो आपको पैसेज में <laughs> ढूंढना है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, अगला जो है 5 नंबर का एक बड़ा क्वेश्चन दिया जाएगा, दो क्वेश्चन देंगे एक्चुअल में, उनमें से एक करना रहेगा। वैसे मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो डाल दी है पैसेज की, अगर आपको देखनी हो, मतलब ऑलमोस्ट सारे टॉपिक्स पे आपको वीडियो मिल जाएंगे, ठीक है। जितनी मैक्सिमम टॉपिक्स की रिक्वायर्ड रहेगी इंग्लिश में आपको, उनकी मैं वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा आपको। तो ये जो है दो क्वेश्चन दिए जाएंगे, उनमें से एक करना है। अगर बुक नहीं आती तो भाई वो आपकी मर्जी है, पढ़ो ना पढ़ो, बट मैंने तरीका बता दिया है पास होने वालों के लिए, ठीक है। ग्रामर पे ध्यान देना मेन, तो ग्रामर तुमको पास करा देगी और मेन चैप्टरों के राइटरों के नाम याद कर लेना, तुम पास हो जाओगे, भले ही चैप्टर के एक भी पर्सन तुम्हें नहीं आता हो याद, ठीक है। अगर काम चलाओ भी पढ़ रखा होगा कुछ ना कुछ एक आध रूम टेप के आ ही जाओगे इनमें से। मैंने क्वेश्चंस प्रोवाइड भी करा रखे हैं, अगर आप चाहो तो वो कर लेना, उनमें से मेजोरिटी ऑफ द क्वेश्चन आपको आपके एग्जाम्स में मिल सकते हैं। अब देखो थर्टी टू फोर्टी वर्ड में हमको दो दो नंबर के तीन क्वेश्चन करने हैं, पांच क्वेश्चन देंगे, सिर्फ तीन करने हैं भाई, जो इजी लगे वो कर लेना, ठीक है। उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, पोइट्री सेक्शन में भी दो नंबर यहाँ पोएम के राइटर के नाम बताने हैं। और यहाँ पे एक मस्त चीज़ देखो तुम, यहाँ पे वो क्वेश्चन नहीं है, यहाँ पे पाँच नंबर का पैसेज है, पाँच के पाँच मिलेंगे आपको, पाँच के पाँच नंबर तुम्हारे आ जाने चाहिए, ठीक है ना, पैसेज से। मतलब कुल मिला के सिर्फ इंग्लिश का जो, अ, स्टोरी वाला सेक्शन है ना, उसमें दो क्वेश्चन आएंगे लास्ट लास्ट क्वेश्चंस जो कि हार्ड रहेंगे, और हो सकता है वो भी इजी दे दे, भरोसा कुछ नहीं है, सैंपल पेपर है तो सिर्फ हो सकता है वो भी इजी दे दे। तो पच्चीस में से लगभग तेईस नंबर तो आपको पक्के होने चाहिए, और अगर आसान आ गया वो वाला भी तो पच्चीस के पच्चीस आ जाने चाहिए। अब इसमें भी जो है आपको सभी पोएम्स का अगर याद करना है, सेंट्रल आइडिया हर एक पोएम का याद कर लेना, बहुत काम आएगा और वो जरूरी है, मैंडेटरी है, ठीक है ना। हर एक पोएम का सेंट्रल आइडिया तुमको आना चाहिए, याद होना चाहिए, तो क्या बोला गया उसमें। तो ये भी सेम चीज, चीज़ है, ये दोनों क्वेश्चन सेंट्रल आइडिया पे, समराइज द पोएम अमंडा या सेंट्रल आइडिया, दोनों में सेम, मतलब आंसर सेम नहीं लिखना, मतलब इस पोएम की समरी या फिर सेंट्रल आइडिया सेंट्रल थीम लिखनी है, इसमें इसकी लिखनी है, बस यही है सबसे मेन क्वेश्चन। अगर तुम्हें ग्रामर इसमें पोइट्री सेक्शन से करना हो, सेंट्रल आइडिया हर एक पोएम का याद कर लेना, उनमें से गारंटीड क्वेश्चन मिलेगा तुमको, ठीक है।
अब देखो अगला जो सेक्शन हमारा टू ऑफ द फॉलोइंग, इनमें से देखो दो दो नंबर के दो क्वेश्चन करने हैं, तीन दे रखे हैं, मतलब ऑप्शन मिलेंगे, बहुत भर भर के ऑप्शन मिलेंगे आपको पेपर में। सप्लीमेंट्री रीडर में आपको जो है दो क्वेश्चन दिए जाएंगे, उनमें से एक करना है पाँच नंबर का। सेम वैसे ही चार जो है छह क्वेश्चन देंगे, चार करने हैं, यानी दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा दे रखे हैं, तो वो भी वहाँ पे भी आपको बहुत हेल्प मिलेगी। और सारे बुक्स की वीडियो तो मैंने आपको ऑलरेडी प्रोवाइड करा रखी है, और बाकी की वीडियोज़ ग्रामर या अनसीन पैसेज वगैरह जो भी चीज़ें हैं उनकी वीडियोज़ भी आपको जल्द से जल्द प्रोवाइड करा दी जाएगी। मतलब आज के टाइम पे जब ये वीडियो देख रहे हो ना, इस टाइम पे सारी वीडियोज़ अपलोड हो चुकी होंगी और Playlist से जाके आप चेकआउट कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा। और वेबसाइट जरूर विजिट कर लेना, वेबसाइट पे जितने पैसेजेस मैंने अपलोड कर रखे हैं सारे के सारे प्रीवियस ईयर वाले हैं। और अगर वो इतनी माथा फोड़ी नहीं, तुम्हें मेरे पे भरोसा नहीं है ना, एक काम कर सकते हो, 2017 और उसके बाद के 22 तक के आपको जितने पेपर मिलते हैं ना इंग्लिश के, आपकी क्लास के सारे पेपर सोल्व कर दो, आपका जो है लगभग लगभग 70 टू 90% स्कोर हो जाएगा एग्जाम में। एक आध क्वेश्चन तो यार आ जाता है इधर उधर से, but majority of the question आपको उधर से मिल जाएंगे, ठीक है। हाँ, कुछ टॉपिक ऐसे हैं जैसे लेटर हो गया या फिर रिपोर्ट हो गई या अनसीन पैसेज हो गया, वो तो हर बार बाहर से मिलेंगे तुमको, उनका तुम ये नहीं कह सकते यही आएगा वही आएगा। बट हाँ, बाकी चीज़ें जैसे बुक के क्वेश्चन वगैरह हो गए वो आपको मिल जाएंगे रिपीटेड होते हुए बहुत सारे, अगर तुमने प्रीवियस ईयर पेपर्स कर रखे हैं तो। अगर पेपर्स डाउनलोड करने हैं तो वेबसाइट पे अवेलेबल करा रखे हैं पेपर्स भी, प्रीवियस ईयर पेपर भी है, सैम्पल पेपर भी है, और साथ में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी अपलोडेड हैं वेबसाइट के ऊपर, तो जरूर से चेकआउट कर लेना। I hope समझ में आ गया पेपर को कैसे अटेम्प्ट करना है, कैसे पास करना है, क्या क्या चीज़ें आपको करनी है। और इन्होंने देखो एक और चीज़ है जो गलतियां करते हैं बहुत सारे स्टूडेंट, वो कभी भी ध्यान नहीं देते इन चीज़ों पे। टीचर्स बोल देते हैं कि भैया दो पेज भर के आने पाँच नंबर के लिए, तुमको चार पेज भर के आने हैं। तुमको मेन देखना है क्वेश्चन में लिख रखा है सौ वर्ड में लिखना है, सौ वर्ड में बोला है तो तुम अपनी कॉपी में गिन लो, जो जहाँ पे लिख रहे हो लगभग 120 वर्ड तक जाओ, उससे आगे मत लिखो उस आंसर को, ठीक है। मतलब मोर देन सफिशिएंट रहेगा 120 वर्ड में आपका। अब मैं 120 क्यों बोल रहा हूँ, जैसे कुछ छोटे छोटे वर्ड ऑन एट, ये इनको कई बार गिना नहीं जाता, तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ थोड़ा राउंड ऑफ लेके 120 वर्ड तक लिख दो आंसर अपना। ऐसे गिनोगे तुम तो एक एक करके गिन दोगे सब कुछ। तो यहाँ पे देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, चौदह वर्ड तो यहाँ पे हो गए, राउंड ऑफ पंद्रह मान लो। पंद्रह में कितने होते हैं, पंद्रह छह की नब्बे, यानी कि छह लाइन हो गई हमारी। अब आपकी जो आप अगर पेपर में जो लिखोगे वो लाइनों के ऊपर है, कुछ स्टूडेंट दूर दूर लिखते हैं, कुछ पास पास लिखते हैं। आप अच्छा लिखना, सिंपल जैसे लिखते हो ना वैसे लिखना, ये मत सोचना कि मेरे को दस लाइनें भरनी है, बीस लाइनें भरनी है। लाइनें भरने का गेम नहीं चल रहा वहाँ पे, कॉम्पिटिशन लाइन भरने का नहीं है आपका। हाँ, अगर आप बीए में या आने वाली क्लासेज में जाओगे तो आपको भरनी पड़ेंगी लाइनें, वहाँ दिखानी है लाइनें भर रखी है हमने। अभी आपका वो वाला गेम नहीं चल रहा कि लाइनें भरनी है, अभी आपका सिर्फ ये है कि आपने जो आंसर, जो क्वेश्चन पूछा गया है, अगर उसका आंसर सही है जो पूछा है वही लिखा है तो नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। पाँच से छह लाइनें काफ़ी होती हैं, उससे ज़्यादा भरने की जरूरत नहीं होती, ठीक है ना। अगर तुम्हारी एक लाइन में पंद्रह वर्ड आ रहे हैं, मतलब छः से सात लाइनें चले जाओ, अपने मैंने बोल दिया 120 वर्ड गिन लेना एक बार कॉपी में, और सेम विद the छोटे क्वेश्चन 30 से 40 वर्ड ही लिखने हैं उसमें भी, और ज़्यादा लिखने की हमको वहाँ पे भी ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। I hope समझ में आ गया पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है, क्या चीज़ें हैं, क्या गलतियाँ तुम कर सकते हो और क्या चीज़ें याद नहीं करनी है। पैराग्राफ तो मतलब जो पैराग्राफ वाला टॉपिक है वो हमें बिल्कुल माथा फोड़ी नहीं करनी है। रिपोर्ट याद करो, सबसे आसान है लिखना, नंबर लेना उसमें, ठीक है ना। बहुत कम लिखना होता है और सही लिखा जाता है, फ्री फंड के नंबर होते हैं रिपोर्ट के, ठीक है। तो वो चीज़ें ध्यान दो, गलतियाँ अपनी नहीं करनी है। वो फालतू की माथा फोड़ी क्यों करे भाई, इतने सारे पैसेज याद करो फिर भी पेपर में आए ना आए भरोसा कुछ नहीं है उन पैसेज वैसेज का, ठीक है। बट मैं तो वीडियो डाल दूंगा कि मेन मेन कौन से है, आपकी मर्जी है, आपको करना है फिर भी करो भाई, नहीं करना है नहीं करो, ठीक है। मैंने बता दिया है सारी चीज़ें, एक एक चीज़ें समझा दी है इस पेपर के थ्रू कि क्या क्या चीज़ें आएंगी, कैसे आपको अटैम्प्ट करना है, क्या गलतियां हैं जो आपको नहीं करनी है। I hope समझ में आया होगा और बहुत सारे स्टूडेंट को ये वीडियो पसंद भी आई होगी। जिस जिसको वीडियो बढ़िया लगी, समझ में आया, कमेंट में बताना, ठीक है। चलो मिलते हैं नई वीडियो में। और हाँ, वेबसाइट पे विजिट करके जरूर देख लेना, कहीं आप फिर बोलो कि सर आपने तो बताया नहीं, लिख रखा था तो बता देते हमको। तो देखो कुछ स्टूडेंट तो होते हैं भाई, उनको तो नफरत सी रहती है कि क्यों ही जाए हम कहीं पे भी, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं सर बढ़िया अगर आप कंटेंट दे रहे हो, आपका काम आ रहा है, हमारे काम आएगा तो हम जरूर जाएंगे वहाँ पे। तो इसीलिए मैं बता देता हूँ कि भैया जिसको जाना हो जा सकता है, ठीक है ना, वहाँ पे जाके देख सकता है, आपकी हेल्प हो जाएगी, वहाँ पे एडिशनल हेल्प मिलती है वहाँ से, ठीक है। और आपके लिए ही बना रखा है, मेरे को कोई पर्सनल मोटिव नहीं है वहाँ पे, ठीक है। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।